Hello friends, welcome to all of you. Jeevan education में एक बार फिर से आप सबका स्वागत है। हम डिस्कस कर रहे थे BPCCHN के रिगार्डेड, यानी CHO bridge course के रिगार्डेड हम डिस्कस कर रहे थे और उसके सिलेबस को हम session wise one by one discuss कर रहे थे। Daily up to date session आपको मिल रहे थे। इस सेशन के अंदर हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट टॉपिक जीआईटी सिस्टम हम पढ़ रहे थे और सेकंड पेपर हम पढ़ रहे थे primary health care in common condition, जिसके अंदर जीआईटी सिस्टम के अंदर काफ़ी सारे डिजीज कंडीशन हमने पढ़ ली और ऑल ओवर हम कहें तो ये अपनी लास्ट डिजीज कंडीशन है जीआईटी सिस्टम के रिगार्डेड। तो इस सिस्टम के अंदर, इस डिजीज कंडीशन के अंदर हम पूरा डिस्कस करेंगे ये जो डिजीज है जिसको हम कहते हैं Aphthous ulcer. तो Aphthous ulcer क्या होते हैं? Aphthous ulcer को कॉमनली अपन कहें तो mouth ulcer कह सकते हैं या फिर इनको अपन कैंकर सोर भी कह सकते हैं। तो क्या होते हैं Aphthous ulcer, क्या होते हैं कैंकर सोर, क्या होते हैं आरएएस यानी रिकरेंट Aphthous स्टोमेटाइटिस, क्या होते हैं, पूरा डिटेल से जानेंगे कि Aphthous ulcer क्या होते हैं। आपने गैस्ट्रिक अल्सर सुना होगा, आपने गैस्ट्रिक अल्सर सुना होगा, स्टोमेटाइटिस पढ़ा होगा, काफ़ी अच्छी तरीके से पढ़ा होगा, ऐसी मैं उम्मीद करता हूं। तो ये टॉपिक आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक जनरल पॉपुलेशन के अंदर जनरली ये देखने को मिलता है, जनरली और रिकरेंटली ये देखने को मिलता है, जिसको अपन कॉमन भाषा में कहें छाले, मुंह में छाले हो जाना, आपके जीआईटी सिस्टम के अपर जीआईटी सिस्टम या लोअर जीआईटी सिस्टम किसी भी पार्ट के अंदर क्या हो जाना, अल्सर हो जाना यानी छाले पड़ जाना। तो छाले क्या होते हैं, अल्सर क्या होते हैं, पूरा जनरली अपन देखेंगे और इसके रिगार्डेड क्या क्या पॉजिटिव फैक्टर्स है, क्या क्या रिस्क फैक्टर है, क्या क्या इसके रिगार्डेड प्रिवेंशन है, क्या क्या हेल्थ एजुकेशन होती है और क्या क्या प्राइमरी हेल्थ केयर आप प्रोवाइड करेंगे as a community health officer आप हैं, आपके पास पेशेंट आता है कि मुझे अल्सर है, मुझे पेन हो रहा है, तो आप उसके रिगार्डेड क्या क्या मैनेजमेंट करेंगे, क्योंकि जनरल कंडीशन है और कॉमन कंडीशन है, कॉमनली पॉपुलेशन के अंदर देखने को मिलती हैं और काफ़ी जनरली ये देखने को मिलती हैं। तो mouth ulcer जनरली इसको अपन बोल तक बोल सकते हैं और Aphthous ulcer इसको बोल सकते हैं या फिर रिकरेंट Aphthous स्टोमेटाइटिस इसको बोल सकते हैं या फिर कैंकर सोर इसको बोल सकते हैं। तो इसके किसी भी नाम से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, किसी भी नाम से आपको याद रखना है, ठीक है। तो सारे नाम आपको याद रखने हैं। Aphthous ulcer क्या होते हैं, गैस्ट्रिक अल्सर क्या होते हैं, रिकरेंट Aphthous स्टोमेटाइटिस क्या होता है, कैंकर सोर क्या होता है, पूरा डिटेल से अपन जानने वाले इस सेशन के अंदर। तो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिएगा, शेयर नहीं किया तो शेयर कीजिएगा। चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाले सभी सेशन आप तक पहुंचे। चलिए सबसे पहले हम एक इमेज के थ्रू समझते हैं कि ये Aphthous ulcer होते क्या है, एक रिकरेंट Aphthous स्टोमेटाइटिस होते क्या है, कैंकर सोर होते क्या है। सबसे पहले कॉमन भाषा में इसको अपन कहें, हिंदी में इसको अपन कहें, जनरली कहें तो ये छाले होते हैं, यानी मुंह में छाले हो जाना, आपके गले में छाले हो जाना, आपके पेट में छाले हो जाना, किसी भी तरीके से कहीं पर भी छाले पड़ रहे हैं यानी अल्सर हो रहे हैं, वही क्या होते हैं, Aphthous ulcer होते हैं। जो जनरली जो पॉपुलेशन है उनके अंदर मोर कॉमन ये देखने को मिलता है, जनरली देखने को मिलता है। और commonly as a community health officer आप अपनी सीट पर हैं, अपनी ड्यूटी पर हैं, तो इसके काफ़ी सारे केसेस आपको देखने को मिलेंगे। तो उसका क्या मैनेजमेंट आप करेंगे, उसके, उस पेशेंट को आप क्या हेल्थ एजुकेशन देंगे, उस पेशेंट को क्या प्रिवेंटिव मेजर्स बताएंगे, उस पेशेंट को क्या मेजर्स बताएंगे, कौन कौन से रिस्क फैक्टर है, वो सारा कुछ अपन डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले जो इमेज आपके सामने शो हो रहा है उससे आपको समझ में आ रहा होगा और उम्मीद है आप सब जानते होंगे इन अल्सर को, क्योंकि कॉमनली कभी ना कभी आपको भी हुआ होगा, कभी ना कभी आपके फैमिली में किसी को हुआ होगा, कभी ना कभी आपके रिलेटिव्स को हुआ होगा, कभी ना कभी आपकी कम्युनिटी, कम्युनिटी के अंदर किसी को हुआ होगा, अपने फ्रेंड सर्किल में हुआ होगा, क्योंकि काफ़ी जनरल कंडीशन है, इसलिए आप सब इसके बारे में काफ़ी अच्छी तरीके से जानते हैं। लेकिन हम एज ए एग्जाम बेसिस पे हम इसको पढ़ेंगे कि क्या-क्या पॉइंट आपको याद रखने हैं, किस-किस तरीके से इसका मैनेजमेंट आपको करना है। प्रैक्टिकली और थ्योरेटिकली दोनों कॉन्सेप्ट लेकर अपन चल रहे हैं, दोनों कॉन्सेप्ट लेकर आपको चलना है, क्योंकि as a community health officer आपको ये सारी कंडीशन फेस करना होगा और इन सब का मैनेजमेंट आपको करना होगा, इन सब का ट्रीटमेंट आपको करना होगा, इन सब का इलाज आपको करना होगा। तो कौन सी मेडिसिन कब यूज़ करनी है, क्या-क्या मेडिसिन यूज़ करनी है, कब पेशेंट को रेफर करना है, पूरा अपन जानते हैं। चलिए सबसे पहले डायग्राम आप देखिए, डायग्राम से आपको इजीली विजिबल हो रहा होगा। जो फर्स्ट डायग्राम है उसके अंदर आप देखिए, फर्स्ट डायग्राम के अंदर ये माउथ है किसी का, किसी पेशेंट का माउथ है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो अल्सर हो रहा है, ये जो अल्सर हो रहा है, सोर बन रहा है यहाँ पर, सोर यानी उंड बन रहा है एक तरीके से, अल्सर ये हो रहा है, यही क्या है, Aphthous ulcer है। तो कॉमनली डायग्राम से आपको समझ में आ गया होगा कि आपके माउथ के अंदर, आपके जीआईटी सिस्टम के अंदर, चाहे वो आपके इसोफेगस में हो, चाहे वो आपके स्टमक में हो, चाहे आपके माउथ में हो, आपकी म्यूकस मेम्ब्रेन के अंदर कोई भी अल्सर हो रहा है तो जनरली अपन उसको Aphthous ulcer के नाम से जानते हैं। सेकंड इमेज आप देख पा रहे होंगे, सेकंड इमेज के अंदर भी आपको दिखा रखा है, आपकी टंग के अंदर भी अल्सर हो सकता है, आपके सॉफ्ट टिश्यू के अंदर अल्सर हो सकता है। तो कहीं पर भी अगर अल्सर हो रहे हैं तो डायरेक्टली अपन क्या कहेंगे कि पेशेंट को क्या है, Aphthous ulcer है। और Aphthous ulcer है तो उसके रिगार्डेड क्या-क्या प्रिवेंशन, क्या-क्या हेल्थ एजुकेशन, क्या-क्या मैनेजमेंट आपको करना है, क्योंकि कॉमनली अपन कहें तो ये सेल्फ क्यूरेबल डिजीज है, सेल्फ क्यूरेबल कंडीशन है, यानी ये ऑटोमेटिकली होती हैं। अगर आप इसके रिगार्डेड मैनेजमेंट भी नहीं करते हैं तो टेन टू ट्वेल्व डेज यानी कि दस से आठ से दस दिन के अंदर ये ऑटोमेटिकली सेल्फ ही क्या हो जाती है, रिकवरी हो जाती है, इसकी ऑटोमेटिकली सही हो जाते हैं। लेकिन काफ़ी सारी कंडीशंस ऐसी आती है जिनमें हमें मैनेजमेंट की भी ज़रूरत पड़ती है, इलाज की भी ज़रूरत पड़ती है, और ऐसी भी कंडीशन आ जाती है कभी कि पेशेंट को रेफर भी करना पड़ता है, क्योंकि सीवियर भी ये हो सकती हैं। कैसे सीवियर होगी, कौन सी होगी, किस टाइप का ये Aphthous ulcer होगा, टाइप भी अपन पढ़ेंगे, सारा कुछ अपन पढ़ेंगे। चलिए इमेज से आपको क्लियर हो गया होगा, यहाँ पर हाईलाइट करके इस, इस तरीके से आपको अल्सर देखने को मिल सकते हैं, यानी अल्सर सिंगल भी हो सकता है, किसी आपके टंग के अंदर हो गया, मान लीजिए सिंगल एक छोटा सा अल्सर हो गया, छोटा सा यहाँ पर सोर बन गया, इस लाइक इस टाइप में सोर बन गया, और यहाँ पर काफ़ी सारे सोर भी यानी क्लस्टर टाइप में भी सोर हो सकते हैं, काफ़ी सारे सोर एक जगह हो गए, छोटे छोटे सोर एक जगह से हो गए, तो किसी भी तरीके से आपके सोर हो सकते हैं और उन सभी शोर को, उन सभी अल्सर को क्या कहते हैं, जनरली Aphthous ulcer कहते हैं। और उम्मीद है आपको समझ में आ गए होंगे, क्योंकि कॉमन है और आप सबने फेस किया होगा, आप सबने देखा होगा ऐसी कंडीशन को, और कभी ना कभी एज ए एकेडमिक सेशन आप कहीं हॉस्पिटल में गए थे, क्लिनिकल ड्यूटी पर गए थे, तो वहाँ पर भी आपको देखने को मिला होगा। तो जनरली छाले पड़ जाना यानी अल्सर हो जाना, माउथ, माउथ के अंदर, टंग के अंदर, इसोफेगस के अंदर, स्टोमक के अंदर, किसी भी अंदर यानी जीआईटी सिस्टम के किसी भी पार्ट के अंदर, म्यूकस मेम्ब्रेन के अंदर, सॉफ्ट टिश्यू के अंदर अगर अल्सर बन रहे हैं तो डायरेक्टली अपन कह देते हैं कि Aphthous ulcer है, ठीक है। ओके, क्या कह देते हैं, Aphthous ulcer है। फिर आगे डिफ्रेंशिएट करते हैं कि वो गैस्ट्रिक अल्सर है, कौन सा अल्सर है, ठीक है। तो जनरली अपन पढ़ रहे हैं Aphthous ulcer, और कॉमनली आपको एक पॉइंट ऑफ व्यू मिल गया होगा कि Aphthous ulcer क्या होता है। काफ़ी कॉमन कंडीशन है और मोर प्रोन है, मोर कॉमन ये देखने को मिलती हैं, और जनरली कहीं पर भी आप जाएंगे तो इसके पेशेंट्स आपको कंडीशन आपको देखने को मिल ही जाती हैं। चलिए बढ़ते हैं, अब जानते हैं क्योंकि हमें सब्जेक्टिव पेपर देना है और जिसको ऑब्जेक्टिव देना है उसके रिगार्डिंग, उसके रिगार्डिंग भी मैं आपको की पॉइंट्स बता देता हूं, और जिसको सब्जेक्टिव देना है उसको तो अच्छी तरीके से पढ़ना ही है। चलिए बढ़ते हैं, चलिए बढ़ते हैं। सबसे पहले इसका इंट्रोडक्शन अपन देखते हैं। सबसे पहले इसका इंट्रोडक्शन देखते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है Aphthous ulcer also known as aphthous stomatitis. Aphthous ulcer को सम टाइम आप क्या कहते हैं, सम टाइम हम क्या कहते हैं, स्टो, Aphthous स्टोमेटाइटिस कहते हैं। उसके अलावा Aphthous ulcer को ही कैंकर सोर भी कहते हैं। तो जनरली बेसिकली तीन से चार, अ, नाम यहाँ पर आपको याद रखने हैं। एक तो Aphthous ulcer हो जाता है, दूसरा Aphthous स्टोमेटाइटिस हो जाता है, तीसरा आपका कैंकर सोर हो जाता है और चौथा आपका आर ए एस हो जाता है। ये आर ए एस हो जाता है, आर एस मतलब रिकरेंट Aphthous स्टोमेटाइटिस, ये हो जाता है। तो तीनों चारों नाम सेम है, किसी भी नाम से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, शॉर्ट नोट्स के अंदर भी, लॉन्ग क्वेश्चन के अंदर भी। तो उम्मीद है यहाँ तक आपको क्लियरली और अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा कि Aphthous ulcer क्या होता है। तो जनरली नॉर्मली हमने कह दिया कि ये अल्सर होते हैं एक टाइप के mouth ulcer भी इनको जनरली अपन कह सकते हैं, ठीक है। तो इसके अलग अलग नाम आपने देख लिए, तो mouth ulcer के नाम से भी आपसे क्वेश्चन किया जा सकता है। आगे बढ़ते हैं, Aphthous ulcer क्या होते हैं, कुछ इनके डेफिनेशंस देखते हैं। तो aphthous ulcer are common and painful problem and can make eating and talking difficult. देखिए सिंपल सी लैंग्वेज में यहाँ पर लिखा हुआ है, Aphthous ulcer एक कॉमन कॉमन कंडीशन है, कॉमनली देखने को मिल जाती है। तो aphthous ulcer are common, common condition है, पेनफुल प्रॉब्लम है, कॉमन प्रॉब्लम है और पेनफुल प्रॉब्लम है, क्योंकि अगर पेशेंट को, क्योंकि अगर पर्सन को अल्सर हो रहा है, माउथ के माउथ के अंदर अल्सर हो रहा है, तो पर्सन कोई भी पार्ट, कोई भी फूड खाता है, यानी खाने में उसको दिक्कत आती है, यानी ईटिंग में डिफिकल्टी होती है, बोलने में डिफिकल्टी होती है। आप सबने देखा होगा कभी ना कभी आपको भी छाले हुए होंगे, आपको भी अल्सर हुआ होगा, mouth ulcer हुआ होगा, तो आपको भी बोलने में दिक्कत आती होगी। तो यहाँ पर सिंपल सी बात ये कहना वाला हूँ, सिंपल सी बात ये कहने वाला हूँ, सिंपल सी यही है कि माउथ के अंदर अल्सर हो रहा है, कॉमन प्रॉब्लम है, mouth ulcer अपन इसको कह सकते हैं, याद नहीं रहता है तो mouth ulcer आप कह सकते हैं, समटाइम इसको mouth ulcer आप कह सकते हैं। तो Aphthous ulcer कॉमन प्रॉब्लम है और पेनफुल प्रॉब्लम है, और ये क्या करता है, कैन मेक ईटिंग और टॉकिंग डिफिकल्ट, ये खाने को और बोलने को क्या कर सकता है, डिफिकल्ट कर सकता है। यानी जब Aphthous ulcer आपके होते हैं तो आप बोल भी नहीं पाते हैं अच्छी तरीके से, यानी वो भी उसमें भी आपको डिफिकल्टी होती है और खाने में भी आपको डिफिकल्टी होती है। I think यहाँ तक क्लियरली आपको समझ में आ गया होगा कि Aphthous ulcer क्या होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक और लाइन यहाँ पर लिखी हुई है सिंपल सी, और I think इस लाइन के बाद आपको काफ़ी अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। देखिए aphthous ulcer are small shallow lesion, क्या है Aphthous ulcer क्या है, स्मॉल छोटे छोटे, और स्वेलो मतलब गड्ढे टाइप में लीजन है। क्या है, लीजन है, लीजन मतलब एक तरीके से घाव अपन कह सकते हैं। तो Aphthous ulcer क्या है, स्मॉल स्वेलो और लीजन है that develop on the soft tissue in our mouth और at the base of your gums. देखिए सिंपल सी लैंग्वेज में लिखा हुआ है कि Aphthous ulcer स्मॉल टाइप में होते हैं, यानी स्मॉल साइज होते हैं, सेलो होते हैं और लीजन होते हैं, यानी स्मॉल लीजन हम इनको बात बोल सकते हैं, स्मॉल अल्सर इनको हम बोल सकते हैं, जो कि डेवलप, डेवलप होते हैं कहाँ पर? Soft tissue of your mouth, आपके मुंह की सॉफ्ट टिश्यू के अंदर, आपके मुंह के, आपके माउथ के सॉफ्ट टिश्यू के अंदर ये डेवलप होते हैं, या फिर बेस ऑफ your गम, आपके जो मसूड़े हैं, आपके जो गम्स हैं, वहाँ पर ये क्या हो सकते हैं, जनरली होते हैं, जनरली डेवलप होते हैं। तो सिंपल सी भाषा में आपको समझ में आ गया होगा कि Aphthous ulcer क्या है। Aphthous ulcer small in size में होते हैं, सेलो लीजन्स होते हैं, जो कि डेवलप होते हैं कहाँ पर? Soft tissue of your mouth, आपके मुंह के सॉफ्ट टिश्यू में और आपके गम के बेस पर, आपके गम के बेस पर, यानी आपके गम्स जो मसूड़े हैं वहां पर भी ये हो सकते हैं। तो I think clearly आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, एक और यहाँ पर, अ, डेफिनेशन लिखी हुई है, देखिए समझते हैं। An aphthous ulcer is an ulcer, क्या है? डायरेक्टली सिंपल सी लिखा हुआ है कि ये क्या है, एक टाइप का अल्सर है that form on the mucous membrane, जो कि फॉर्म होता है कहाँ पर? म्यूकस मेम्ब्रेन पर, on the soft tissue in your mouth और at the base of your gum, यानी कहाँ पर? सॉफ्ट टिश्यू में, सॉफ्ट टिश्यू किसके? माउथ के सॉफ्ट टिश्यू या फिर गम का बेस, यानी सिंपल सी लैंग्वेज में कहे तो आपकी म्यूकस मेम्ब्रेन, आपके माउथ की, आपकी जीआईटी सिस्टम की जो म्यूकस मेम्ब्रेन है वहां पर अल्सर बन जाते हैं, उन्हीं अल्सर को Aphthous ulcer कहते हैं, उन्हीं अल्सर को Aphthous ulcer कहते हैं। Like, like on the inside of the lip, on the inside of the lips, आपकी जो, अ, लिप्स है, आपके जो लिप्स है उनके पीछे की तरफ, यानी इनसाइड अंदर की तरफ अगर अल्सर होते हैं तो उनको Aphthous ulcer कहेंगे। आपके चीक यानी आपके गालों के अंदर होंगे तब भी Aphthous ulcer होंगे। बिलो द टंग, टंग के नीचे होंगे तब भी Aphthous ulcer होंगे। यानी कॉमनली जो Aphthous ulcer देखने को मिलता है, कॉमनली जो Aphthous ulcer देखने को मिलता है वो आपकी म्यूकस मेम्ब्रेन के अंदर देखने को मिलता है, आपकी माउथ की, आपके मुंह की जो म्यूकस मेम्ब्रेन है, म्यूकस मेम्ब्रेन है उसके अंदर देखने को मिलता है, आपकी टंग के नीचे देखने को मिलता है, आपके गम्स में देखने को मिलता है, आपकी, अ, जो चीक है उनके साइड में देखने को मिलता है और आपकी जो लिप्स है उनके पीछे और इनसाइड देखने को मिलता है। तो Aphthous, Aphthous ulcer मोस्टली कहाँ कहाँ पर मिलता है? बेसिकली माउथ की अपन कहें, क्योंकि जैसे ही अपन जीआईटी सिस्टम में नीचे की तरफ जाते हैं, यानी लोअर जीआईटी सिस्टम में जाते हैं, तो फिर वो गैस्ट्रिक अल्सर के नाम से जाने जाते हैं। यानी कॉमनली कहे तो माउथ के अंदर, माउथ यानी आपकी बक्कल कैविटी के अंदर जो जीआईटी पार्ट है, बक्कल कैविटी के अंदर जो गैस्ट्रिक म्यूकोसा है, बक्कल कैविटी के अंदर जो म्यूकस मेम्ब्रेन है, उनके अंदर अगर अल्सर हो रहा है तो उसको क्या कहेंगे? Aphthous ulcer हम कहेंगे, यानी mouth ulcer हम कहेंगे, यानी कैंकर सोर हम कहेंगे। I think अब क्लियरली आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक लाइन और हम पढ़ते हैं, उसके बाद क्लियरली समझ में आएगा। Aphthous ulcer are the most common oral oral mucosal lesion in a general population. Simple C language में लिखा हुआ है, aphthous ulcer are the most common oral mucosal lesion. आपके माउथ के अंदर यानी म्यूकस मेम्ब्रेन के अंदर लीजन बन जाना, जो कि कॉमनली देखने को मिलते हैं, आपकी जो जनरल पॉपुलेशन है उनके अंदर कॉमनली देखने को मिलते हैं। यानी कह सकते हैं कि ये कंडीशन कैसी है, मोस्ट कॉमन कंडीशन है जो कि जनरली देखने को मिलती है। आपकी जनरल जो पॉपुलेशन है उनमें जनरली ये प्रॉब्लम है जो कि देखने को मिलती है। मोर कॉमन या मोस्ट कॉमनली ये देखने को मिलती है। कहाँ पर होते हैं? आपकी जो ओरल म्यूकोजल लीजन है, ओरल जो म्यूकस मेम्ब्रेन है, माउथ की जो म्यूकस मेम्ब्रेन है, माउथ के जो सॉफ्ट टिश्यू हैं उनके अंदर अल्सर देखने को मिलते हैं और वही अल्सर Aphthous ulcer होते हैं। I think अब क्लियरली समझ में आ गया होगा। और अब एक लाइन और पढ़ते हैं, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। These ulcer have recurrent appearance even after successful treatment. ठीक है, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, दिस टाइप ऑफ अल्सर या these ulcer have recurrent appearance even after successful treatment, यानी ये रिकरेंट हो सकते हैं, रिकरेंट हो सकते हैं, यानी एक बार अल्सर सही हो गया तो वापस भी हो जाते, इसलिए जनरल प्रॉब्लम मानी जाती हैं। काफ़ी सारे प्रॉब्लम, काफ़ी सारे पर्सन्स ऐसे होते हैं, आपके भी फैमिली में होंगे या आपके भी रिलेटिव में होंगे, आपके भी फ्रेंड सर्कल में होंगे, आपके भी कम्युनिटी में ऐसे पर्सन होंगे जिनको रिकरेंटली अल्सर होते रहते हैं, जिनको रिकरेंटली अल्सर होते हैं। और मैंने भी देखा है, मेरा एक फ्रेंड है, उसको रिकरेंटली ऑटोमेटिकली अल्सर होते हैं, बिना कोई ट्रीटमेंट के ऑटोमेटिकली हील भी हो जाते हैं, ऑटोमेटिकली सही भी हो जाता है। अगर वो उसके रिगार्डेड कुछ मेडिसिन लेता है, जैसे बिकासोस वगैरह कैप्सूल आते हैं, मल्टीविटामिन्स वगैरह, उनको लेता है तो जल्दी सही हो जाता है, बाकी वो ऑटोमेटिकली भी सही हो जाता है। ठीक है, ऑटोमेटिक भी, ऑटोमेटिक भी धीरे धीरे वो सही हो जाता है, पाँच से सात दिन के अंदर ऑटोमेटिक सही हो जाता है, लेकिन वापस से वो उसको हो जाता है। तो मैंने उससे कहा कि इसके पीछे एक रीजन है, मैं आपको बताऊंगा, इसके पीछे एक रीजन है जो कि मैंने उसको रीजन बताया कि ये रीजन है। और I think अगर उस रीजन को वो अवॉइड करता है, उस रिस्क फैक्टर को वो अवॉइड करता है, तब तक उसको अल्सर नहीं होते हैं। लेकिन जैसे ही वो उस रिस्क फैक्टर के आसपास जाता है, रिस्क फैक्टर से दूर नहीं रहता है, तो वापस से उसको अल्सर हो जाता है। तो अभी काफ़ी अच्छी तरीके से वो अपने रिस्क फैक्टर को पहचान रहा है और काफ़ी अच्छी तरीके से लाइफ चल रही है और अब उसको अल्सर काफ़ी कम टाइम देखने को मिलता है। ठीक है, तो कौन से कंडीशन मैंने उसको बताया, कौन से रिस्क फैक्टर उसको बताए, वो हम आगे डिस्कस करेंगे डिटेल से इस सेशन के अंदर। तो स्टार्ट करते हैं आगे। यहाँ तक उम्मीद है इंट्रोडक्शन और डेफिनेशन आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा Aphthous ulcer क्या होता है, mouth ulcer क्या होता है, कैंकर सोर क्या होता है, या फिर आरएस क्या होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने के साथ ही what causes and aphthous ulcer, जो Aphthous ulcer है, mouth ulcer है, उसके क्या-क्या कोजेज हो सकते हैं वो हम डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आगे भी कंटिन्यूअसली सेशन आपको अवेलेबल होते रहेंगे। चलिए बढ़ते हैं आगे और हम जानते हैं कि Aphthous ulcer के कोजेज क्या-क्या हो सकते हैं, क्या-क्या कारण हो सकते हैं Aphthous ulcer के। यानी आपके अंदर, आपके माउथ में अगर अल्सर हो रहे हैं तो उसके पीछे क्या-क्या कारण होंगे उनको अपन जानते हैं, रिस्क फैक्टर के साथ साथ कोजेज हम जानते हैं। तो यहाँ पर जो एक पैराग्राफ लिखा हुआ है इसको पढ़ते हैं, फिर आपको अच्छी तरीके से कोजेज भी समझ में आएंगे। देखिए, the exact reason why aphthous ulcer develop is not yet known. Simple सी बात मैं कहूं तो Aphthous ulcer वाकई किस रीजन से होता है इसका एग्जैक्ट रीजन अभी तक पता नहीं चल पाया है। इसका एग्जैक्ट रीजन अभी तक पता नहीं चल पाया, नहीं चल पाया है। कुछ रिस्क फैक्टर है जिसके कारण से माना जाता है कि अगर ये रिस्क फैक्टर आपके साथ है तो आपको Aphthous ulcer होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। यानी रिस्क फैक्टर को आप अवॉइड नहीं करेंगे तो आपको Aphthous ulcer हो सकते हैं। अगर आप रिस्क फैक्टर से प्रिवेंट रहेंगे, प्रिवेंशन रखेंगे तो आपको Aphthous ulcer नहीं होगा। बाकी एग्जैक्ट कोज इसका अभी तक अननोन है, अभी तक ऐसा एग्जैक्ट कोज नहीं पता चल पाया है कि वो वो कोज अगर नहीं होगा तो Aphthous ulcer यानी mouth ulcer नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं। What most researcher and practitioner think in that the immune system is disturbed by some external factor and react abnormal, abnormally against a protein in a mucosal tissue which cause aphthous ulcer. काफी सारे रिसर्चर ने इस टॉपिक को सर्च किया, काफी सारे प्रैक्टिशनर ने इस टॉपिक को प्रैक्टिस में लिया और ऐसा माना कि आपका जो इम्यून सिस्टम है, आपका जो इम्यूनिटी सिस्टम है, उसके कारण से भी आपको Aphthous ulcer देखने को मिल सकता है। ये कैसे होगा कि अगर किसी पर्सन का, अगर किसी पर्सन का इम्यूनिटी सिस्टम डिस्टर्ब हो जाता है, इम्यूनिटी सिस्टम के अंदर कोई डिस्टर्बेंस आ जाता है, उसके कारण से इम्यूनिटी सिस्टम के अंदर कोई डिस्टर्बेंस आ जाता है तो उसके कारण से Aphthous ulcer देखने को मिल सकता है। अब इम्यूनिटी सिस्टम के अंदर या इम्यून सिस्टम के अंदर डिस्टर्बेंस कैसे आएगा? डिस्टर्बेंस कैसे आएगा? हो सकता है कोई एक्सटर्नल फैक्टर इम्यून सिस्टम को अल्टर करे, हो सकता है कोई एक्सटर्नल फैक्टर इम्यून सिस्टम को डिस्टर्ब करे, इम्यून सिस्टम के अंदर डिस्टर्बेंस लाए, या उसके साथ कोई रिएक्शन करे, एबनॉर्मलिटी उसके अंदर आ जाए, भले वो किसी भी वजह से आए, चाहे वो न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी के कारण से आए, चाहे वो एक्सीडेंटली आए, चाहे वो किसी इन्फेक्शन के कारण से आए, अगर इम्यून सिस्टम के अंदर अगर डिस्टर्बेंस आ जाता है तो आपको Aphthous ulcer यानी mouth ulcer देखने को मिल सकता है। ऐसा कहा है कुछ रिसर्चर ने और प्रैक्टिशनर ने, लेकिन ये भी एग्जैक्ट कोज नहीं माना गया है, केवल एक आइडिया थिंक माना गया है कि अगर कोई रिसर्चर ने रिसर्च किया है, प्रैक्टिशनर, प्रैक्टिशनर ने प्रैक्टिस करके थिंक दिया है तो बिल्कुल सही होगा, लेकिन एग्जैक्ट कोज इसको नहीं माना गया है। तो आपकी जो म्यूकोजल मेम्ब्रेन है उसके अंदर प्रोटीन की डेफिशिएंसी भी हो सकती है, प्रोटीन के कारण से भी हो सकता है, क्योंकि आप सबने पढ़ा होगा, हमने पढ़ा था प्रोटीन, हमने पढ़ा था न्यूट्रिशन सब्जेक्ट के अंदर, न्यूट्रिशन के रिगार्डेड, और हमने कहा था कि प्रोटीन क्या है, बॉडी बिल्डिंग फूड माना जाता है। अगर प्रोटीन नहीं है तो बॉडी के अंदर अगर कोई भी लीजन हो जाता है, कोई भी घाव हो जाता है, कोई भी अल्सर हो जाता है, कोई भी उंड हो जाता है, तो उसको हील होने में टाइमिंग लगता है, उसकी हीलिंग पावर क्या रहती है, कमजोर रहती है। और रिसेंटली भी रिसेंटली ये नॉर्सेट के अंदर क्वेश्चन आया था, नॉर्सेट के अंदर क्वेश्चन आया था कि किसी पर्सन को बेड सोर है, किसी पर्सन को कोई सोर है और उसको कंटिन्यूअसली ट्रीटमेंट दिया जा रहा है, फिर भी वो सोर हील नहीं हो रहा है, तो क्या रीजन होगा? तो सिंपल सा रीजन था उसका प्रोटीन की डेफिशिएंसी उसके अंदर हो रही है, इसीलिए क्या हो रहा है, उसको हील नहीं हो पा रहा है, उसका जो उंड है, उसका जो सोर है वो हील नहीं हो पा रहा है। तो सिंपल सी लैंग्वेज में कहे तो बेसिकली घुमा फिरा के बात नहीं करेंगे। Aphthous ulcer यानी mouth ulcer का अल्सर का एग्जैक्ट कोज अननोन है, यानी इडियोपैथिक हम इसको कहेंगे, लेकिन कुछ रिसर्चर ने, प्रैक्टिशनर ने, प्रैक्टिशनर ने क्या कहा है, कुछ प्रैक्टिस की है, उसके बाद एक थिंक लगाया है कि इम्यून सिस्टम के कारण से, इम्यून सिस्टम के डिस्टर्बेंस के कारण से आपको Aphthous ulcer यानी mouth ulcer देखने को मिल सकता है। उसके अलावा कुछ रिस्क फैक्टर, कुछ कोजेज है जो कि बताए गए हैं, जो कि एक थिंक के रूप में लिए हैं।
कि अगर ये आपके साथ होता है तो आपकी बॉडी के अंदर, आपके माउथ के अंदर अल्सर हो सकता है, Aphthous ulcer हो सकता है, यानी रिस्क फैक्टर के रूप में इनको अपन पढ़ते हैं। चलिए सबसे पहला जो रिस्क फैक्टर बताया वो है एक्सीडेंटल। अगर आपके माउथ के अंदर आपकी जो डेंटल, आप जैसे कुछ भी कर रहे हो, लाइक आप ब्रश कर रहे हो, ब्रश कर रहे हो यानी टूथपेस्ट के कारण से इन्फेक्शन हो जाए या फिर किसी वजह से इन्फेक्शन हो जाए, एक्सीडेंटल के कारण से, यानी एक्सीडेंट अगर हो जाता है, एक्सीडेंट अगर होता है, किसका एक्सीडेंट, क्योंकि अपन mouth ulcer पढ़ रहे हैं, क्योंकि हम Aphthous ulcer पढ़ रहे हैं तो माउथ के अंदर यानी आपकी म्यूकोजल मेम्ब्रेन के अंदर ही एक्सीडेंट होगा। ये तो नहीं कि आपके एक्सीडेंट हुआ, आपका पैर टूट गया, पैर टूटने से आपके माउथ में अल्सर हो गया, ऐसा नहीं है। आपके म्यूकोजल मेम्ब्रेन के अंदर, आपके जीआईटी सिस्टम के अंदर कोई एक्सीडेंटल होता है तो उसके कारण से आपको Aphthous ulcer देखने को मिल सकता है। देखिए यहाँ लिखा हुआ है एन इंजरी, कोई भी इंजरी हो जाती है अगर आपके माउथ के अंदर तो अल्सर हो सकता है। तो यहाँ लिखा है an injury due to dental work, कोई भी डेंटल आपके बक्कल कैविटी के अंदर जो डेंटल है, दांत हैं, उन पे आप वर्क कर रहे हो, हो सकता है कि डेंटिस्ट के पास आप गए हो किसी कारण से, आपके डेंटल में कोई प्रॉब्लम है, उसके कारण से कोई इंजरी वहां पर हो गई तो उसके कारण से भी आपको Aphthous ulcer देखने को मिल सकता है। उसके अलावा उसके अलावा जस्ट अ मिनट, उसके अलावा आपको हर्स और ब्रशिंग या फिजिकल एक्टिविटी के कारण से भी इंजरी हो सकती है आपके माउथ के अंदर, तो उसके कारण से भी आपको क्या हो सकता है, Aphthous ulcer हो सकता है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। तो मैंने कहा है कि इम्यून सिस्टम के कारण से भी Aphthous ulcer होता है, तो सिंपल सी लैंग्वेज है, इमोशनल स्ट्रेस हो सकता है या लेक ऑफ स्लीप हो सकती है, जिसके कारण से भी पर्सन को Aphthous ulcer देखने को मिल सकता है। उसके अलावा आपकी टूथपेस्ट, आपकी टूथपेस्ट के कारण से भी आपके माउथ के अंदर अल्सर देखने को मिल सकता है, क्योंकि toothpaste contain sodium lauryl sulphate, sodium lauryl sulphate अगर आपकी टूथपेस्ट के अंदर है तो भी आपकी माउथ के अंदर अल्सर देखने को मिल सकता है, ऐसा रिसर्चर ने बताया है, ऐसा प्रैक्टिशनर ने बताया कि इसके वजह से हो सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे नेक्स्ट हम रिस्क फैक्टर पढ़ते हैं, that is self inflicted bite. आप खाना खा रहे हो, जल्दी जल्दी में खाना खा रहे हो आप, और एकदम से आपने क्या कर लिया है, अपनी स्किन को काट लिया है, अंदर माउथ के अंदर ही आपने काट लिया है। आपने सम टाइम देखा होगा, आपने सम टाइम ऐसा हुआ होगा कि आप कहीं जा रहे हो, ऑफिस जाने का टाइमिंग है या फिर हॉस्पिटल जाने का टाइमिंग है, ड्यूटी जाने का टाइमिंग है, या फिर जहाँ भी आप जा रहे हो या कोई भी पर्सन कहीं जाता है तो हो सकता है कि टाइम का सोलेट उसके पास है और वो जल्दी जल्दी में खाना खा रहा हो या बात करते हुए खाना खा रहा हो, तो वो अपने आप को खुद ही क्या कर लेता है, जल्दी जल्दी के चक्कर में काट लेता है, यानी बाइट कर लेता है। आपके भी, आपने भी कभी ऐसा किया होगा।
आपको भी हुआ होगा कि खाते खाते कुछ खाना खा रहे हो और खाते खाते आपने टंग को काट लिया, टंग को बाइट कर लिया, तो उसके कारण से भी Aphthous ulcer देखने को मिलता है। As a researcher point of view से ये रिस्क फैक्टर माना है। उसके अलावा shortage of vitamin B, iron और फोलिक एसिड, अगर आपके न्यूट्रिशन के अंदर, आपके न्यूट्रिशन के अंदर किस किस की शॉर्टेज यानी डेफिशिएंसी हो जाती है, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की डेफिशिएंसी हो जाती है, उसके अलावा आयरन की डेफिशिएंसी हो जाती है, उसके अलावा फोलिक एसिड की डेफिशिएंसी हो जाती है, उसके अलावा प्रोटीन की डेफिशिएंसी हो जाती है, उसके अलावा विटामिन सी की डेफिशिएंसी हो जाती है। अगर इनकी डेफिशिएंसी आपकी बॉडी के अंदर हो रही है तब भी आपको Aphthous ulcer देखने को मिल सकते हैं, आपको Aphthous ulcer हो सकता है। ठीक है, तो ये भी एक रिस्क फैक्टर माना है। उसके अलावा hormonal changes during menstruation, hormonal changes के कारण से भी Aphthous ulcer देखने को मिल सकता है। ठीक है, उसके अलावा वायरल इन्फेक्शन, इन्फेक्शन को भी मोस्ट कॉमनली माना गया है कि पर्सन के अंदर अगर इन्फेक्शन हो जाता है, चाहे वो इन्फेक्शन वायरल हो चाहे बैक्टीरियल हो, अगर अल्सर हो जाता है, अगर आप पर्सनल हाइजीन यानी माउथ, माउथ की जो हाइजीनिंग प्रॉपरली नहीं करते हैं तो उसके कारण से भी आपको Aphthous ulcer देखने को मिल सकता है, Aphthous ulcer हो सकता है। उसके अलावा क्या रीजन हो सकता है? उसके अलावा condition like H I V AIDS can suppress the immune system. H I V AIDS जो कि एक डिजीज कंडीशन है, काफ़ी डेंजरस कंडीशन है। इस कंडीशन में क्या होता है, आपका जो इम्यून सिस्टम है, आपकी जो इम्यूनिटी है वो क्या हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है। और स्टार्टिंग में ही प्रैक्टिशनर ने और रिसर्चर ने कहा कि अगर आपकी बॉडी की जो इम्यूनिटी पावर है, इम्यून सिस्टम है, वो डिक्रीज हो जाता है, डिप्रेस हो जाता है या सप्रेस हो जाता है, डाउन हो जाता है, तो आपको जनरली ये अल्सर देखने को मिल सकता है। ठीक है, तो याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बैक्टीरियल अल्सर के कारण से, बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण से भी आपको क्या हो सकता है, Aphthous ulcer देखने को मिल सकता है। यानी bacteria present in mouth, mouth के अंदर समटाइम बैक्टीरिया प्रेजेंट होता है, आपके इंटेस्टाइन के अंदर समटाइम बैक्टीरिया प्रेजेंट होता है, समटाइम क्या होता ही है फ्लोरा के अंदर, नॉर्मल फ्लोरा के रूप में रहता है, आपके लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर भी रहता है। तो बैक्टीरियाज होते हैं, नॉर्मल फ्लोरा देते हैं, वो आपको नुकसान नहीं करते, लेकिन समटाइम कुछ बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण से भी आपको क्या हो सकता है, mouth ulcer यानी Aphthous ulcer हो सकता है। कुछ एलर्जिक रिएक्शन के कारण से भी आपको माउथ के अंदर अल्सर देखने को मिल सकते हैं, Aphthous ulcer देखने को मिल सकते हैं। उसके अलावा existing health issues like Crohn's disease हो, सीलियक डिजीज हो, यानी एग्जिस्टिंग पहले से ही आपको जीआईटी, जीआईटी सिस्टम से रिगार्डेड कोई डिजीज कंडीशन है, पहले से ही आपकी बॉडी के अंदर जीआईटी सिस्टम से रिगार्डेड कोई कंडीशन है, तो उसके कारण से भी आपको Aphthous ulcer देखने को मिल सकते हैं, यानी mouth ulcer देखने को मिल सकते हैं और क्रो और कैंकर सोर देखने को मिल सकता है। तो उम्मीद है फ्रेंड्स यहाँ तक आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा कि Aphthous ulcer क्या होते हैं और Aphthous ulcer के क्या क्या कोजेज होते हैं, एग्जैक्ट कोज जिसका अननोन हमने बताया। और बेसिकली इसका जो रिस्क फैक्टर है, अगर आपके ह्यूमन सिस्टम को डिप्रेस कर रहा है, सप्रेस कर रहा है, तो आपको Aphthous ulcer देखने को मिल सकता है। अब चाहे वो इमोशनल स्ट्रेस हो, डिप्रेशन हो, या फिर लैक ऑफ स्लीप हो, लैक ऑफ रेस्ट हो, एक्सीडेंट हो, आपकी टूथ टूथपेस्ट हो, या फिर आपने सेल्फ बाइट कर लिया हो, या फिर आपकी न्यूट्रिशन के अंदर डेफिशिएंसी हो गई है विटामिन बी की, विटामिन सी की, आयरन की, फोलिक एसिड की, प्रोटीन की, अगर इनकी डेफिशिएंसी हो गई है तो भी आपको Aphthous ulcer देखने को मिल सकता है। उसके अलावा आपके अंदर अगर हार्मोनल चेंजेस हो गए हैं, हार्मोनल चेंजेस हो रहे हैं, तो उसके कारण से भी आपको Aphthous ulcer देखने को मिल सकते हैं। उसके अलावा बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है, वायरल इन्फेक्शन हो सकता है, या फिर हो सकता है पहले से ही आपकी बॉडी के अंदर कोई जीआईटी प्रॉब्लम हो, जीआईटी सिस्टम के रिगार्डेड कोई डिजीज कंडीशन आपको पहले से ही हो, तो उस कंडीशन में भी आपको Aphthous ulcer देखने को मिल सकता है। और एक मोस्ट कॉमनली रिस्क यहाँ पर बताया है, अगर आपको या किसी पर्सन को या पेशेंट आपके पास आ रहा है तो उसको अगर जीआई सॉरी एचआईवी रिगार्डेड प्रॉब्लम है, क्योंकि एचआईवी क्या करता है, जो आपका ह्यूमन सिस्टम है उसको सप्रेस कर देता है, तो उसके कारण से भी उसको क्या हो सकता है, Aphthous ulcer देखने को मिल सकता है। तो यहाँ तक उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। अब आगे हम डिस्कस करते हैं सिम्टम्स और type of an Aphthous ulcer, यानी Aphthous ulcer के क्या-क्या टाइप होते हैं और साथ ही उनके सिम्टम्स क्या-क्या होते हैं वो हम डिस्कस करते हैं। तो सिम्टम्स तो क्या रहेगा, सिम्टम्स तो सिंपल सा सिंपल सा है कि सर अगर लीजन हो रहा है, अगर अल्सर हो रहा है तो पेन होगा, सिंपल सा सिम्टम है। बेसिकली यही सिम्टम देखने को मिलेगा। पेशेंट को क्या होगा, पेन होगा, बेसिकली पेन होगा। वो डिपेंड करता है कि किस टाइप का अल्सर हो रहा है, क्या माइनर अल्सर है, क्या मेजर अल्सर है, यानी छोटा अल्सर है या बड़ा अल्सर है। सीवियर कंडीशन में अगर ज़्यादा अल्सर है तो ज़्यादा पेन होगा, अगर माइनर अल्सर है तो माइनर पेन होगा, वो डिपेंड करता है। तो बेसिकली जो सिम्टम्स निकल के आता है वो पेन निकल कर आता है, फिर उससे एसोसिएटेड जितने भी साइन एंड सिम्टम्स हैं वो उसके साथ साथ निकल कर आ जाते हैं। यानी अल्सर से रिगार्डेड उसको नोजिया भी हो सकता है, उसको वोमिटिंग भी हो सकती है, उसको अलग सी कोई इंडाइजेशन भी हो सकता है, डिस्फेजिया भी उसको हो सकता है, उसको इरिटेशन भी हो सकती है, वो आगे से अलग से हो सकता है, उसको फीवर भी हो सकता है, उसको हेडेक भी हो सकता है, क्योंकि अगर उसको ईटिंग में दिक्कत आएगी तो वो ईटिंग नहीं कर पाएगा, ईटिंग नहीं कर पाएगा तो हेडेक तो होगा ही होगा, वीकनेस तो आएगी आएगी, ठीक है। तो ये सारे सिम्टम्स वहां पर देखने को मिल सकते हैं। बेसिक जो सिम्टम्स है वो क्या होगा, पेन होगा, पेन ही वहां पर मोस्टली देखने को मिलता है। चलिए बढ़ते हैं और जानते हैं क्या क्या सिम्टम्स होते हैं और क्या क्या टाइप्स होते हैं Aphthous ulcer के। तो देखिए यहाँ पर symptoms and type of aphthous ulcer. देखिए Aphthous ulcer are three type, कितने टाइप का है Aphthous ulcer? तीन टाइप का। पहला टाइप है that is minor aphthous ulcer, second type है that is major aphthous ulcer, और थर्ड टाइप है, थर्ड टाइप है हर्पिटिफॉर्म Aphthous, यानी हर्पीज जो आपने सुना है, हर्पीज इन्फेक्शन जो सुना है सिंप्लेक्स हर्पीज वाला, उसका, उसके टाइप में हो सकता है क्योंकि एज इट इज उसके जैसे लगता है लेकिन उसका इन्फेक्शन नहीं होता है, यानी herpetiform aphthous. Each of these type of different symptom, इनके अंदर तीनों के अंदर अलग-अलग सिम्टम्स शो होंगे। बेसिकली पेन तो शो होगा ही होगा, बाकी अल्सर का साइज भी यहाँ पर अपने को ध्यान रखना है, ठीक है। तो कॉमनली जो Aphthous ulcer है बेसिकली तीन टाइप का होता है। पहला अल्सर जिसको अपन क्या कहते हैं, माइनर अल्सर, यानी कि साइज में छोटा रहता है, कम रहता है। उसके अलावा मेजर Aphthous ulcer और lastly herpetiform ulcer. Herpetiform aphthous ulcer herpes के जैसा होगा लेकिन हर्पीज इन्फेक्शन नहीं होगा। चलिए बढ़ते हैं और वन बाय वन इनके बारे में थोड़ा थोड़ा सा डिस्कस करते हैं, इनके साइन एंड सिम्टम्स अपन देखते हैं, उसके बाद आगे डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहला जो सिम्टम्स हम देखेंगे, सबसे पहला जो टाइप हम देखेंगे वो है minor aphthous ulcer. Minor aphthous ulcer और minor aphthous ulcer means simple सी लैंग्वेज में समझ में आ रहा है, माइनर यानी बहुत कम, यानी लेस होगा, और लेस होगा तो पेन भी कैसा होगा, लेस होगा, अल्सर भी कैसा होगा, लेस होगा, अल्सर की साइज भी कैसी होगी, लेस होगी, यानी कि जनरली मोर कॉमन देखने को मिलता है। ये बात आपको याद रखनी है। These are the most common ones, यानी सबसे ज्यादा जो अल्सर देखने को मिलता है वो ये इसी टाइप का अल्सर देखने को मिलता है। किस टाइप का? माइनर Aphthous ulcer देखने को मिलता है। मोस्ट कॉमन टाइप बताया गया है Aphthous ulcer के अंदर माइनर Aphthous ulcer को, याद रखें। उसके अलावा they are mostly small in size, काफी स्मॉल इन साइज में ये होता है, लेस देन फाइव एम एम, पांच एम एम से भी कम साइज का ये होता है। कितना? Less than five M M in diameter. इसका जो डायमीटर है, राउंडेड जो अल्सर होगा, राउंडेड या ओवल शेप में अल्सर हो सकता है, तो उसका डायमीटर कितना है, less than five M M, five M M से कम का अल्सर है तो वो किसके अंदर इंक्लूड होगा, माइनर Aphthous ulcer के अंदर। And can form a single aphthous ulcer in a Can क्या है, सिंगल Aphthous ulcer या फिर क्लस्टर Aphthous ulcer, यानी कि इस टाइप का जो अल्सर है सिंगल अकेला अल्सर भी हो सकता है, एक अल्सर हो गया इस टाइप में, और क्लस्टर में भी हो सकता है, यानी दो से चार अल्सर एक जगह हो गए, ऐसे क्लस्टर बन के झुंड बनकर हो गए, तो ऐसे भी ये हो सकता है। तो बेसिकली इसमें क्या याद रखना है, दो लाइन तीन लाइन आपको याद रखनी है कि most common type of ulcer, most common type of aphthous ulcer known as minor aphthous ulcer, यानी जो माइनर टाइप का अल्सर है वो मोस्ट कॉमनली देखने को मिलता है। इसकी जो साइज है वो स्मॉल रहती है, साइज कितनी रहती है, फाइव एम एम से भी कम, लेस देन फाइव एम एम डायमीटर इसकी होती है, और ये सिंगल भी हो सकता है और क्लस्टर इन फॉर्म में भी ये हो सकता है। उसके अलावा these typically do not cause pain, और बेसिकली अपन कहें कि इसके अंदर पेन नहीं होता है, अगर पेन भी होता है तो बिल्कुल माइनर टाइप में पेन होता है, ज़्यादा सीवियरली इसका पेन नहीं होता है और इसको काफ़ी अच्छी तरीके से पेशेंट है टॉलरेट कर लेता है। चलिए अब जानते हैं कि इस माइनर Aphthous ulcer के अंदर सिम्टम्स क्या निकल के आएंगे। तो सिम्टम्स तो सीधा सा है, यूजुअली जो इसका जो अल्सर होगा वो कैसा रहेगा, यूजुअली जो इसका अल्सर होगा वो कैसा रहेगा, स्मॉल इन साइज रहेगा। उसके अलावा अल्सर जो होगा वो ओवल इन शेप में हो सकता है, ओवल इन शेप में हो सकता है और रेड एज इसके हो सकते हैं। जैसे ये ओवल शेप में ये होगा तो इसके जो किनारे होंगे वो कैसे दिखेंगे, रेड दिखेंगे। कैसे दिखेंगे, रेड दिखेंगे। इमेज दिखाया था मैंने स्टार्टिंग में वैसे। उसके जो एज है यानी किनारे वो कैसे दिखाई देंगे, रेड इन कलर में दिखाई देंगे। चलिए समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर लिखा हुआ है heal in one to two week, ये ऑटोमेटिकली एक से दो वीक के अंदर ठीक भी हो जाते हैं, ऑटोमेटिकली एक से दो वीक के अंदर ठीक भी हो जाते हैं। यानी अगर मैनेजमेंट लेते हैं तो ठीक तो होने ही है, अगर मैनेजमेंट नहीं लेंगे तब भी ये एक से दो वीक के अंदर ऑटोमेटिकली सही हो जाते हैं, ज़्यादा मैनेजमेंट की इसको रिक्वायरमेंट नहीं होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट टाइप का Aphthous ulcer हम पढ़ते हैं। नेक्स्ट टाइप का Aphthous ulcer है that is major aphthous ulcer. Major type का Aphthous ulcer हम पढ़ते हैं, क्या होता है देखिए। माइनर के अंदर जो साइज थी वो कितनी थी, फाइव एम एम थी, लेकिन इसके अंदर जो साइज है फाइव एम एम से ज़्यादा होगी। तो यहाँ पर लिखा हुआ है these are five M M size और लार्जर, पाँच एम एम से ज़्यादा इसकी साइज हो सकती है, पाँच भी हो सकती है और पाँच एम एम से ज़्यादा भी इसकी साइज हो सकती है। अकर इन पेयर, ये जोड़े में भी हो सकता है, जोड़े में भी, जोड़े से मतलब क्या है कि मान के चलिए गम्स के अंदर इस गम में हुआ है तो दूसरे गम में भी हो सकता है, यानी पेयर के अंदर भी ये हो सकते हैं और सिंगल भी ये हो सकते हैं। यानी सिंपली कहें तो ये सिंगल भी हो सकते हैं और क्लस्टर इन फॉर्म में भी हो सकते हैं और पेयर इन फॉर्म में भी ये हो सकते हैं। उसके अलावा they are not very common, ये कॉमनली नहीं देखने को मिलते हैं, कॉमनली देखने को मिलते हैं माइनर Aphthous ulcer. उसके अलावा these are quite pain while eating और ड्रिंकिंग, इसके अंदर जो पेन देखने को मिलेगा वो काफ़ी कम देखने को मिलेगा जब आप खाना खाएंगे या आप बात करेंगे या कुछ पिएंगे ड्रिंक करेंगे तभी आपको पेन देखने को मिलेगा, लेकिन ज़्यादा सीवियर पेन नहीं होगा, एक माइनर पेन यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो साइन एंड सिम्टम्स यहाँ पर आप देखिए, साइन एंड सिम्टम्स, सिम्टम्स हम देखें तो इसकी जो साइज है वो कैसी होगी, लार्जर होगी, डीपर होगी, यानी जो अल्सर होगा लार्ज तो होगा, कितना लार्ज होगा, फाइव एम एम से ज़्यादा, फाइव एम एम से ज़्यादा इसकी साइज होगी। उसके अलावा डीपर ये हो सकता है, यानी थोड़ा गड्ढे में हो सकता है, यानी थोड़ा डीप ये हो सकता है। जो माइनर अल्सर होगा उससे थोड़ा डीप ये देखने को मिलेगा। उसके अलावा हैव इरेगुलर एज, इसके अंदर जो किनारे हैं वो इरेगुलर देखने को मिल सकते हैं, जरूरी नहीं है राउंडेड देखने को मिले। When become large but when they are small they would look similar to the minor aphthous ulcer. अगर स्मॉल इन साइज में है तो माइनर अल्सर की तरह ये दिखते हैं, लेकिन अगर लार्ज इन साइज में हो रही हैं तो उससे थोड़ा डिफरेंट देखने को मिलेंगे। उसके अलावा एक्सट्रीमली पेन यहाँ पर देखने को मिलेगा और ऑटोमेटिकली ये, ऑटोमेटिकली ये ट्रीट भी हो जाएगा, यानी टेक अप टू सिक्स वीक या फिर मंथ, यानी वन मंथ तक भी ये रह सकता है और वन मंथ के अंदर ये ट्रीट भी हो सकता है। Heal and can have, can leave extensive scarring, ठीक है, ये हील हो जाएंगे, हील ऑटोमेटिकली हो जाएंगे, लेकिन कुछ स्केरिंग वहां पर छोड़ सकते हैं, ठीक है, कुछ स्केरिंग मतलब कुछ निशान वगैरह वहां पर छोड़ सकते हैं, ऑटोमेटिकली हील भी ये हो जाते हैं, लेकिन अगर ट्रीटमेंट लेते हैं तो जल्दी भी हील हो जाते हैं, ठीक है। तो I think यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और थर्ड टाइप का Aphthous ulcer है, that is herpetiform ulcer. Herpetiform ulcer means directly symbol दिख रहा है हर्पेटिफॉर्म, मतलब हर्पीज के जैसा ये लगेगा। लिखा हुआ है यहाँ पर, since these ulcer look like, these ulcer look like herpes in appearance, herpes के जैसे ये अल्सर देखने को मिलेंगे, हर्पीज के जैसे ये लगिंग, लगेंगे, अपीयरेंस कैसी रहेगी, हर्पीज इन्फेक्शन की तरह लगेंगी, यानी इन अल्सर की जो अपीयरेंस है वो हर्पीज इन्फेक्शन की तरह लगेगी, लेकिन एक्चुअली में हर्पीज इन्फेक्शन ये नहीं होता है। आगे, they have derived in same, sorry, they have derived in a name herpetiform but they are not caused by herpes simplex virus. देखें इसका नाम हालांकि हर्पेटिफॉर्म अल्सर है, लेकिन इसका मीन्स ये नहीं है कि जो अल्सर हुआ है वो हर्पीज सिम्प्लेक्स वायरस के कारण से हुआ है, यानी हर्पीज इन्फेक्शन ये नहीं होता है, केवल नाम इसका हर्पेटिफॉर्म अल्सर होता है, केवल नाम इसका हर्पेटिफॉर्म अल्सर होता है, हर्पीज इन्फेक्शन के कारण से ये अल्सर नहीं होता है, इतना याद रखें। चलिए आगे बढ़ते हैं। Herpetiform ulcer occur when several lesion Fuse and form large ulcer that are irregular in shape. देखिए यहाँ पर सिंपल सी लैंग्वेज में लिखा हुआ है कि अगर अल्सर, लाइक यहाँ पर कुछ अल्सर इस तरीके से हो रहे हैं, लाइक यहाँ पर अल्सर कुछ इस तरीके से हो रखे हैं, लाइक एक अल्सर यहाँ पर बीच में हो गया है और ये आपस में कंबाइंड हो गया है, काफी बड़ा अल्सर यहाँ पर आपको देखने को मिल गया है। तो इरेगुलर इन साइज में हो सकता है, इरेगुलर इन शेप में ये हो सकता है। अगर सेवरल रिलीजन, अगर कुछ रीजन है, कुछ लीजन है, आपस में क्या हो जाते हैं, फ्यूज हो जाते हैं और फ्यूज होकर बड़ा और लार्ज अल्सर बन जाता है, तो ये इरेगुलर इन शेप में हो सकते हैं, यानी इनका शेप बिल्कुल फिक्स नहीं होता है। अगर दो से तीन लीजन आपस में मिल जाते हैं तो बड़ी साइज का ये अल्सर बन जाता है, जिसकी साइज अल्टर हो सकती है, चेंजेज हो सकती है। आई थिंक यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। चलिए इसके रिगार्डेड सिम्टम्स हम देखते हैं। इसके रिगार्डेड सिम्टम्स हम देखते हैं। सिम्टम्स हैं often occur in cluster, mostly cluster के अंदर ये देखने को मिलता है। टेन से हंड्रेड सौ भी ये आपस में एक तरह के क्लस्टर बन सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर छोटे छोटे अल्सर हो गए, इस तरीके से टेन अल्सर हो गए, फिर इधर अल्सर हो गए, यानी मोस्टली ये अल्सर क्लस्टर फॉर्म में देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। और ये आपस में एक दूसरे से मर्ज हो जाते हैं और लार्ज अल्सर यहाँ पर बन जाता है। उसके अलावा अल्सर विद इरेगुलर एज, इसके इरेगुलरली एज देखने को मिलते हैं और मोस्टली इसके अंदर पेन देखने को मिलेगा। क्या देखने को मिलेगा? पेन बेसिकली यहाँ पर देखने को मिलेगा और पेन है जो कि हाई इंटेंसिटी में देखने को मिलेगा, यानी सीवियरिटी के साथ इसमें पेन देखने को मिलेगा। और ऐसी कंडीशन में हो सकता है पेशेंट पेशेंट पेन को टॉलरेट नहीं कर पाए और पेशेंट को क्या करना पड़े, मेडिसिन देने पड़े, पेशेंट हॉस्पिटल को जा, पेशेंट को हॉस्पिटल जाना पड़े, तो काफ़ी ज़्यादा पेन इसके अंदर देखने को मिलता है। अभी तक जो पढ़े थे अपने ऊपर दो माइनर और मेजर, उनके अंदर पेन थोड़ा कम होता है, टॉलरेट कर सकता है एक पर्सन। लेकिन जो हर्पेटिफॉर्म Aphthous ulcer है उसके अंदर पेन काफ़ी सीवियर होता है, पेशेंट टॉलरेट नहीं कर पाता है और ऐसी कंडीशन में उसको मैनेजमेंट की जरूरत पड़ती है, मेडिकल अटेंशन की जरूरत पड़ती है। आई थिंक यहाँ तक आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने के साथ ही अपन डिस्कस करते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ने के साथ ही अपन डिस्कस करते हैं असेसमेंट ऑफ पेशेंट, जो कि इंपॉर्टेंट मैंने आपको बताया है। हर डिजीज के रिगार्डेड आपको असेसमेंट करना जरूरी है, हर डिजीज के रिगार्डेड आपको असेसमेंट करना जरूरी है, पेशेंट का असेसमेंट आपको करना जरूरी है, जो कि हर सेशन के अंदर मैं आपको बताता हूं। और ये मान के चलिए मोस्ट कॉमनली मैं जनरल बताता हूं आपको, और कॉमनली आप एक जैसा लिख सकते हैं, बस चेंज कर सकते हैं जो कि डिजीज कंडीशन मिली उसके साइन एंड सिम्टम के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर पेशेंट कंप्लेन करके आएगा, पेशेंट आया आपके पास और कंप्लेन कर रहा है कि मुझे mouth ulcer हो गए हैं, मुझे क्या हो गए, mouth ulcer हो गए हैं और mouth ulcer के कारण से मुझे पेन हो रहा है, पेन हो रहा है, बोलने के रिगार्डेड बोल नहीं पा रहा हूँ, डिफिकल्टी मुझे हो रही है। उसके अलावा मुझे बोलने में दिक्कत आ रही है, कुछ खाने में दिक्कत आ रही है, तो ऐसे पेशेंट आकर आपसे कंप्लेन करता है। कंप्लेन क्या करता है कि मुझे mouth ulcer हो गए हैं। क्या हो गए हैं? Mouth ulcer हो गए। कंप्लेन यही करेगा पेशेंट, आएगा तो यही कहेगा कि मुझे mouth ulcer हो गए हैं, मुंह में छाले हो गए हैं और मुझे पेन हो रहा है बहुत तेज। ऐसे पेशेंट आकर आपसे कंप्लेन करेगा और उसके बाद आप उसको साइन एंड सिम्टम्स पूछेंगे और उससे रिगार्डेड जो भी असेसमेंट करते हैं वो आप करेंगे। क्या क्या करेंगे? सबसे पहले इंक्वायरी करेंगे पेशेंट के रिगार्डेड। आप इंक्वायरी करेंगे कि ये कब से हो रहा है आपको, कब से हो रहा है, कब ये हुआ और कैसे हुआ और किस तरीके से ये बढ़ रहा है। इस तरीके से अपन कहेंगे, यानी inquiry when and how it started and how to it progressed, कैसे ये हुआ, कब हुआ और कैसे ये बढ़ रहा है, उससे पेशेंट से आप पूछ लेंगे, ठीक है। उसके बाद look for ask about the vital sign. उसके अलावा आप पेशेंट को, पेशेंट को क्या कहेंगे, वाइटल साइन के रिगार्डेड पूछेंगे कि आपको फीवर भी था क्या, फीवर भी हो रहा है क्या, इसके अलावा कोई दिक्कत हो रही क्या, वोमिटिंग, नोजिया वगैरह कुछ हो रहा है क्या, उसके रिगार्डेड वाइटल आप चेक कर लेंगे, साथ ही टेम्परेचर वगैरह चेक कर लेंगे, रेस्पिरेशन वगैरह आप चेक कर लेंगे। उसके अलावा note the possible causative factor of condition, जो भी कंडीशन है उसके रिगार्डेड आप जो भी पॉजिटिव फैक्टर, रिस्क फैक्टर हमने देखे उनके रिगार्डेड आप नोट कर लेंगे कि ये ये भी हुआ है क्या आपको, जो भी पॉजिटिव फैक्टर और रिस्क फैक्टर मैंने आपको बताया उसके अकॉर्डिंग आप नोट कर लेंगे। उसके अलावा ड्यूरेशन और सीवियरिटी आप पूछेंगे कि जो कंडीशन आपको हो रही है, जो प्रॉब्लम आपको हो रही है, जो पेन आपको हो रहा है वो कहाँ पर हो रहा है, किस लोकेशन में हो रहा है और उसके सीवियरिटी कैसी है वो आप बताएंगे। तो पेशेंट बताएगा कि मुझे टंग के नीचे पेन हो रहा है, टंग के नीचे मुझे अल्सर है, वो आपको माउथ ओपन करके दिखाएगा कि यहाँ पर ये अल्सर हो रहा है, ठीक है। उसके अलावा ask if the patient has recently travel area with endemic infection और हैव अदर इन्फेक्शन रिस्क। और उससे, उसके अलावा पेशेंट से आप पूछेंगे कि कहीं आप ट्रेवल करके आए हो, कहीं यात्रा करके आए हो, कहीं बाहर गए थे क्या, वो सारा कुछ पूछ लेंगे, क्योंकि हो सकता है कहीं ऐसी कंडीशन में गया हो जहाँ इन्फेक्शन हो, यानी बैक्टीरियल वायरल इन्फेक्शन के कारण से भी मोस्टली देखने को मिलता है, इसलिए उससे ये भी पूछ लेंगे। उसके अलावा, उसके अलावा पेशेंट से आप पूछेंगे ask whether patient is taking any medication. उसके अलावा पेशेंट से आप पूछेंगे कि आप कोई मेडिकेशन ले रहे हो, रिसेंटली आप कोई मेडिकेशन ले रहे हो, अगर ले रहे हो तो कब से ले रहे हो, how long कब से ले रहे हो और what for किस लिए ले रहे हो। यानी पेशेंट से आप पूछेंगे कि आप कोई मेडिसिन ले रहे हो, पेशेंट कहेगा कि हाँ मैं ले रहा हूँ, तो उससे ये भी पूछेंगे कि आप then since how long कब से आप ले रहे हो एंड what for किसके लिए आप ले रहे हो, ये भी पेशेंट से आप पूछ लेंगे। तो पेशेंट बता देगा कि जो मेडिसिन ले रहा हूँ मैं इसलिए ले रहा हूँ और दो दिन से पाँच दिन से जो जितने भी टाइम से वो ले रहा है उसके कारण से देखने को मिल सकता है इस टाइप का अल्सर, इसलिए पूछना पड़ेगा मेडिसिन के रिगार्डेड भी। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके अलावा उसका हिस्ट्री आप कलेक्ट करेंगे, पेशेंट का हिस्ट्री आप कलेक्ट करेंगे, थोरोली हिस्ट्री लेंगे, take thoroughly history To enquiry about the whether patient has previously history of chronic illness और क्रोनिक इन्फेक्शन। पेशेंट और फैमिली के रिगार्डेड हिस्ट्री आप ले लेंगे कि कहीं आपके फैमिली में ऐसा अल्सर देखने को मिलते हैं क्या, किसी आपकी फैमिली में भी ऐसा कोई मेंबर है जिसको अल्सर होते हैं रिकरेंटली, हो सकता है आपके पेरेंट्स में हो, ऐसे उस पेशेंट से आप पूछेंगे, ठीक है, क्योंकि ये करंटली रिकरेंटली होता है तो फैमिली हिस्ट्री के रिगार्डेड भी ये माने जाते हैं, क्योंकि कुछ पर्टिकुलर फैमिली के अंदर मोस्टली देखने को मिल जाता है, इसलिए पेशेंट से ये भी पूछ लेंगे। उसके अलावा टेम्परेचर ले लेंगे और पेशेंट को क्या दिक्कत हो रही है, कहाँ पर पेन हो रहा है, उसके अलावा क्या होता है नोजिया वोमिटिंग, वो आप पूछ लेंगे और उसको नोट कर लेंगे ताकि उसके अकॉर्डिंग आप उसको मैनेजमेंट कर सके। उसके अलावा लास्टली क्या मील उसने लिया है, तो ask about meal, ask patient about meal, patient से मील के रिगार्डेड भी पूछ लेंगे कि आपने लास्टली क्या खाया था, ताकि हम उसके रिगार्डेड पता कर सके। हो सकता है कि किसी एलर्जी के कारण से हुआ हो, हो सकता है कुछ ने कुछ ऐसी डाइट उसने ले ली हो जिसके कारण से उसको अल्सर हो गया हो, तो वो सारा डिटेल्स आप ले लेंगे। और उम्मीद है पेशेंट का जो असेसमेंट करते हैं और मोस्टली सभी डिजीज़ कंडीशन के अंदर सेम आप कर सकते हो, बस थोड़ा सा चेंजेस ये करना है कि जो डिजीज़ कंडीशन आपको मिली है उसके अकॉर्डिंग, उसके अकॉर्डिंग आप थोड़ा-थोड़ा पॉइंट चेंज कर सकते हो। तो ये असेसमेंट ऑफ पेशेंट है, कॉमन आप एक बार याद कर लीजिएगा और हर डिजीज़ के कंडीशन के अंदर आप इसको मेंशन कर सकते हैं कुछ पॉइंट को छोड़कर, ठीक है। उम्मीद है क्योंकि अभी तक जितने डिजीज़ कंडीशन बताए मैंने सेम एक ही टाइप से हम पेशेंट का असेसमेंट कर रहे हैं और ऐसे ही आपको असेसमेंट करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट डिस्कस करेंगे डायग्नोसिस, और उम्मीद है डायग्नोसिस की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि as a community health officer diagnosis आपने कर लिया है। जैसे ही आपने पेशेंट का असेसमेंट किया है आपको डायग्नोसिस पता चल गया है कि हाँ इसको Aphthous ulcer है, पता चल जाएगा, ठीक है, कि आपको क्या प्रॉब्लम है, पेशेंट को क्या प्रॉब्लम है। तो उम्मीद है डायग्नोसिस की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर फिर भी जरूरत पड़ती है तो फिर डायग्नोसिस और आप देख लीजिएगा। डायग्नोसिस के अंदर क्या याद रखिएगा, कॉमनली उसके सारे क्लिनिकली फीचर्स वो आपको बताएगा, उसके अकॉर्डिंग डायग्नोसिस आपको करना है। Before starting the medication for aphthous lesion it is important to determine the causes which are contributing the disease. Diagnosis किस लिए बनाएंगे? ताकि जो भी मेडिकेशन आप ले रहे हो उसका पॉजिटिव फैक्टर आप पता कर पाए, जिसके कारण से उसके रिलेटिव आप क्या दे सकें, मेडिसिन दे सके। The various causes could be, हो सकता है पेशेंट को रिकरेंटली ट्रोमा हुआ हो, पेशेंट को डेंटल जो डेंचर है पेशेंट के उसके कारण से कोई इंजरी हुई हो, हो सकता है पेशेंट के अंदर जो अल्सर हुआ है वो पेशेंट के अंदर पहले से ही कोई डिजीज कंडीशन हो जिसके कारण से हुआ हो, यानी sometime aphthous ulcer can be The sign of systemic disease, so it is essential the establishment correct diagnosis and determine the suitable therapy. ठीक है, यानी पेशेंट के अंदर आप पूछेंगे, कुल मिला के आपको पेशेंट असेसमेंट जब आप करेंगे तो आपको सब कुछ पता चल जाएगा। इसलिए मैं आपसे कहता हूं आपको पेशेंट असेसमेंट ज़रूर करना है, आपको as a community health officer patient का असेसमेंट ज़रूर करना है। अगर पेशेंट असेसमेंट आपने नहीं किया है तो आपको मार्क्स भी नहीं मिलेगा और आपको डायग्नोसिस भी पता नहीं चलेगा कि पेशेंट के अंदर दिक्कत क्या है, पेशेंट के अंदर दिक्कत किस वजह से हो रही है, पेशेंट के अंदर प्रॉब्लम क्या है और उसका मैनेजमेंट आप कैसे करेंगे, उसका इलाज आप कैसे करेंगे। तो पेशेंट असेसमेंट ज़रूरी है और उम्मीद है यहाँ तक जो भी पढ़ा है आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिए, शेयर नहीं किया तो शेयर कीजिए और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली हर क्लास हर सेशन आपको मिल सके। चलिए बढ़ते हैं आगे और पढ़ते हैं मैनेजमेंट कैसे करेंगे। पेशेंट आपके पास आया as a community health officer, आप सीट पर बैठे हुए अपनी जहां पर आपकी ड्यूटी है वहां पर आप बैठे हुए, पेशेंट आपके पास आया, सॉरी पेशेंट आपके पास आया, पेशेंट से जो भी कलेक्शन आपने किया, जो भी डाटा वगैरह लिया आपने वो ले लिया, पेशेंट की कंप्लेन आपने सुन ली और जो भी असेसमेंट आपसे होता है, जो भी असेसमेंट आपको करना होता है वो सब कुछ आपने कर लिया, पेशेंट का असेसमेंट भी आपने कर लिया। अब फाइनली आप उसको मैनेजमेंट देके भेजेंगे या अपने पास ही बिठा कर रखेंगे। तो क्या करेंगे, मैनेजमेंट देंगे उसको, उसको मेडिसिन देंगे या नॉन फार्मेकोलॉजिकल ट्रीटमेंट दे सकते हैं। अगर जरूरत पड़ रही है नॉन फार्मेकोलॉजिकल ट्रीटमेंट तो नॉन फार्मेकोलॉजिकल ट्रीटमेंट दे दो। अगर उससे पेशेंट सही हो जाता है तो अच्छी बात है, नहीं तो फार्मेकोलॉजिकल तो देनी है, वो तो देनी होती है। चलिए बढ़ते हैं, सबसे पहले अपन नॉन फार्मेकोलॉजिकल ट्रीटमेंट यहाँ पर देखेंगे और नॉन फार्मेकोलॉजिकल ट्रीटमेंट के रिगार्डेड केवल पेशेंट को क्या करेंगे, एजुकेशन देंगे, केवल पेशेंट को एजुकेशन देंगे। पेशेंट से कहेंगे, पेशेंट को एडवाइस देंगे कि आपको जो आपकी ओरल हाइजीन है उसको एडुकेटली करना है, प्रॉपरली आपको ओरल हाइजीन करना है, क्योंकि अगर ओरल हाइजीन नहीं करेंगे तो आपके माउथ के अंदर, आपके म्यूकस के अंदर, आपके म्यूकोसा मेम्ब्रेन के अंदर इन्फेक्शन हो सकता है, जिसके कारण से आपको Aphthous ulcer देखने को मिल सकता है। उसके अलावा क्या करेंगे, उसके अलावा उसके अलावा पेशेंट से कहेंगे rinse the mouth with plain water specially after the eating anything. जब पेशेंट से कहेंगे कि आपको माउथ को क्या करना है, राइंस करना है, यानी कि धोना यानी कुल्ला करना है एक तरीके से, माउथ को क्या करना है, राइन करना है, राइंस करना है यानी धोना है एक तरीके से प्लेन वाटर से। जब भी आप कुछ खाते हो तो पानी से आप माउथ को क्या करें, अच्छी तरीके से वॉश करें। पानी से माउथ को क्या करें, अच्छी तरीके से वॉश करें जब भी आप कुछ खाते हो, क्योंकि अगर कुछ भी पार्ट बॉडी आपके माउथ के अंदर रह जाता है तो वहां पर बैक्टीरिया बैक्टीरिया क्या हो सकता है, वहां पर आ सकते हैं, बैक्टीरिया वायरस वहां पर आ सकते हैं और इन्फेक्शन कोज कर सकते हैं, जिसके कारण से आपको Aphthous ulcer देखने को मिल सकता है। तो पेशेंट से कहेंगे कि अपने माउथ को वॉश करना है जब भी आप कुछ खाए। उसके अलावा Provide education about the risk factor और प्रिवेंटिव मेजर्स, पेशेंट को रिस्क फैक्टर और प्रिवेंटिव मेजर्स के रिगार्डेड एजुकेशन प्रोवाइड करेंगे। उसके अलावा क्या करेंगे, उसके अलावा क्या करेंगे, तो उसके अलावा आगे बढ़ते हैं, क्या करेंगे, apply milk of, apply milk of magnesia of ulcer after rising, ठीक है, यानी यहाँ पर आप मिल्क ऑफ मैग्नीशिया या मिल्क भी आप यूज कर सकते हैं, बाकी ये इफेक्टिव नहीं है, इस पॉइंट को आप हटा दीजिएगा, ठीक है। उसके अलावा एप्लीकेशन ऑफ आइस पैक और कब टू अफेक्टेड एरिया, पेशेंट से कहेंगे अगर आपको ज़्यादा जहाँ पर अल्सर हो रहा है वहाँ पर ज़्यादा पेन है तो आप आइस पैक का यूज़ कर सकते हैं, आइस वहाँ पर अप्लाई कर सकता है कि वहाँ पर कोल्ड एप्लीकेशन मिलेगा तो उसके कारण से पेन रिलीफ आपको मिल जाएगा। उसके अलावा टीथ ऑइंटमेंट, अगर टीथ के कारण से, इंजरी के कारण से अगर पेशेंट को ऐसा हुआ है, पेशेंट को अगर इंजरी के कारण से अल्सर देखने को मिला है तो ऑइंटमेंट पेशेंट को प्रोवाइड करेंगे, ऑइंटमेंट पेशेंट को क्या करेंगे, प्रोवाइड करेंगे। उसके अलावा उस ऑइंटमेंट के अंदर क्या होगा, एनेस्थेटिक्स होगा, एनेस्थेटिक यानी लोकल होगा जो कि पेन सेशन, पेन रिसेप्टर को क्या करेगा, सप्रेस कर देगा। उसके अलावा नंब पेन और मैनेज द पेन डिस्कम्फर्ट है, ठीक है। उसके अलावा अगर पेशेंट से कहेंगे कि अगर आपको ज़्यादा पेन होता है तो फिर आप क्या करेंगे, डेंटिस्ट के पास जाए और डेंटिस्ट से कंफर्म करें कि हो सकता है डेंटल ही कोई प्रॉब्लम हो सकती है, तो वो आपको नॉर्मली पेशेंट को एजुकेट कर देना है, ज़्यादा कुछ याद नहीं रखना है यहाँ पर भी। चलिए आगे बढ़ते हैं। पेशेंट से कहेंगे, पेशेंट को बताएंगे कि आपको जो स्ट्रेस है आपकी बॉडी के अंदर या आपको जो स्ट्रेस है मेंटली जो आप स्ट्रेस रखते हैं उसको आप क्या करेंगे, रिड्यूस करेंगे। यानी वर्क स्ट्रेस आपका जो है, अगर आपको डिप्रेशन में रहता है, आप कोई स्ट्रेस लेते हो, टेंशन लेते हो, तो उसको आपको नहीं करना होगा या कम करना होगा ताकि अल्सर नहीं होगा। क्योंकि मोस्टली अपन ने कहा कि अगर इम्यूनिटी पावर कम रहेगी यानी इम्यून सिस्टम डिस्टर्ब होगा तो आपको अल्सर होने के चांसेस हैं, तो स्ट्रेस नहीं लेना है आपको, ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी। उसके अलावा अवॉइड हार्ड फूड, पेशेंट से कहेंगे हार्ड फूड आपको नहीं खाना है, लिक्विड फूड मोस्टली आपको लेना है। क्या लेना है, लिक्विड फूड मोस्टली आपको लेना है ताकि आपको पेन ना हो। क्या नहीं हो, पेन ना हो, तो लिक्विड फूड की पेशेंट से कहेंगे, यानी दलिया वगैरह खाने को बोलेंगे। उसके अलावा make sure to intake nutritional supplement such as vitamin B twelve capsule, उसके अलावा विटामिन डी, उसके अलावा जिंक और टेबलेट, जिंक की टेबलेट, यानी पेशेंट को जो न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट होते हैं वो लेने को कहेंगे और आपके पास ऐसा होती हैं तो आप उनको दे देंगे कि इनको आप लीजिएगा और आपका जो भी प्रॉब्लम है वो सोल्व हो जाएगा। तो उम्मीद है फ्रेंड्स यहाँ तक समझ में आया होगा। नॉन फार्मेकोलॉजिकली अपने ट्रीटमेंट किया है। अब हम डिस्कस करेंगे फार्मेकोलॉजिकल ट्रीटमेंट क्या क्या करेंगे। यानी अभी तक हमने दवाई वगैरह कुछ नहीं दी है, लेकिन अब हम दवाई देकर काम करेंगे, क्योंकि पहले कोशिश की कि नॉन फार्म बिना दवाई के इलाज हो जाए। अगर बिना दवाई से इलाज नहीं हो पाया है तो फिर फार्मेकोलॉजिकल ट्रीटमेंट आपको देना होगा, उनको मेडिसिन देना होगा, दवाई देनी होगी जिससे पेशेंट को क्या मिलेगा, रिलीफ मिलेगा, उसकी जो भी प्रॉब्लम है वो सोल्व हो जाएगी। चलिए बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं इसके बारे में। तो सबसे फर्स्ट वन यहाँ पर देखिए, फार्मेकोलॉजिकल ट्रीटमेंट आप कर रहे हैं, पढ़ क्या रहे हैं, भूलना नहीं है। पढ़ क्या रहे हैं आप, Aphthous ulcer पढ़ रहे हैं। क्या पढ़ रहे हैं, Aphthous ulcer आप पढ़ रहे हैं, mouth ulcer आप पढ़ रहे हैं, या फिर कैंकर सोर आप पढ़ रहे हैं, कैंकर सोर आप पढ़ रहे हैं। भूलना नहीं है टॉपिक क्या पढ़ रहे हैं, नहीं तो सब कुछ धूल में चला जाएगा, आपको याद कुछ नहीं रहेगा। चलिए बढ़ते हैं, फार्मेकोलॉजिकल ट्रीटमेंट हम कर रहे हैं mouth ulcer का और Aphthous ulcer का। देखिए various treatment modality may be used though there, there is no definite therapy. देखिए यहाँ पर फार्मेकोलॉजिकल ट्रीटमेंट के अंदर क्या करेंगे, कुल मिलाकर सपोर्टिव मैनेजमेंट आप करेंगे। क्या करेंगे, सपोर्टिव मैनेजमेंट करेंगे या फिर सिम्टोमेटिक मैनेजमेंट करेंगे। क्या करेंगे, सिम्टोमेटिक मैनेजमेंट करेंगे, क्योंकि Aphthous ulcer के लिए कोई स्पेसिफिक, क्योंकि इसका कोज ही अननोन था, कोज ही कारण ही पता नहीं है, कोज ही अननोन है और कोज ही पता नहीं है, तो उसका इलाज भी तो क्या होगा, उसका ट्रीटमेंट भी तो, ट्रीटमेंट भी तो नहीं होगा। यानी जब इलाज ही नहीं है तो ट्रीटमेंट भी नहीं होगा। तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा, सपोर्टिव मैनेजमेंट देना होगा, सिम्टोमेटिक मैनेजमेंट देना होगा। अब सिम्टोमेटिक मैनेजमेंट के अंदर क्या देंगे सर, उसको पेन हो रहा है तो उसको पेन किलर दे देंगे, यानी उसको एन एस ए आई डीज दे देंगे। उसके अलावा पेशेंट को फीवर है तो उसको पैरासीटामोल वगैरह दे देंगे, आइबुप्रोफेन दे देंगे। अगर पेशेंट को वॉमिटिंग नोजिया वगैरह हो रहा है तो एंटी इमेटिक्स दे देंगे, यही देंगे और क्या देंगे। चलिए बढ़ते हैं और one by one by one discuss करते हैं क्या क्या ट्रीटमेंट आप देंगे। तो बेसिकली जो मेडिसिन आप प्रोवाइड करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ, पहले मैं आपको बता देता हूँ फिर आगे अपन डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आप पेशेंट को क्या क्या देंगे देखिए, समझने की कोशिश कीजिएगा, काफ़ी अच्छी तरीके से मैं आपको बताऊंगा वन बाय वन। सबसे पहले आप देखिएगा क्या क्या मैनेजमेंट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप पेशेंट को क्या देंगे पहले एक बार देख लीजिएगा, फिर आगे जनरल जो मेडिसिन होती हैं वो देंगे अपन सिम्टोमेटिकली। एडवाइज सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट क्या करेंगे, सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट का एडवाइज करेंगे। Advise symptomatic treatment with application of any gel containing local anaesthetics. Local anaesthetics क्यों यूज करेंगे कि सर उसको पेन हो रहा है, खाने से पहले अगर वो कुछ खा रहा है कुछ पी रहा है, तो उससे पहले आप जेल दे देंगे उसको, ताकि जो भी पेन रिसेप्टर है वो क्या हो जाएंगे, सप्रेस हो जाएंगे, ताकि वो जब भी पेन, जब भी वो कुछ मील वगैरह लेगा तो उससे ज़्यादा उसको पेन नहीं होगा। यानी पेन रिलीफ के लिए वहाँ पर एनेस्थेटिक्स एजेंट आप यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा टॉपिकल मेडिकेशंस आप यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि एंटी माइक्रोबियल, अगर माउथ के अंदर अल्सर है तो एक माइट, एंटी माइक्रोबियल माउथ वॉशर आते हैं, एंटी माइक्रोबियल माउथ वॉशर आते हैं, यानी एंटी माइक्रोबियल एजेंट आते हैं जिनसे कहेंगे पेशेंट को देंगे और उनसे कहेंगे कि आप इनसे क्या करें, दो से तीन बार दिन के अंदर क्या करें, कुल्ला करें, यानी कि एक तरीके से माउथ को वॉश करें। उसके अलावा टॉपिकल कॉर्टिकोस्टेरॉइड लाइक डेक्सामिथासोन दे सकते हैं, डेक्सामिथासोन आप जनरली दे सकते हैं। उसके अलावा ट्राइमेशो, ट्राइमेसिनोलोन हो सकता है, उसके अलावा क्लोबेट, क्लोबेस्टासोल हो सकता है, ये जनरली उसको दे सकते हैं, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर डेक्सामेथासोन याद रख लेगा, कॉर्टिकोस्टेरॉइड याद रख लेगा और याद नहीं रहता है। तो उसके अलावा can be use to reduce pain, ये सारा किस लिए दे रहे हैं अपन, पेन रिड्यूस करने के लिए। याद रखेगा, ज़्यादा याद नहीं रहता है तो बेसिकली कॉमन कॉमन याद रख लेगा, यानी उसको एंटी माइक्रोबियल माउथ वॉशर आप दे देंगे, उसके अलावा स्टीरोइड दे देंगे, यानी डेक्सामिथासोन उसको दे देंगे, कॉर्टिकोस्टेरॉइड दे देंगे, डेक्सामिथासोन, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया, आगे बढ़ते हैं। उसके अलावा अगर पेशेंट को कोई सिस्टमिकली पहले से कोई प्रॉब्लम है जीआईटी सिस्टम से रिगार्डेड, तो जो भी उसका मैनेजमेंट है वो उसको कंटिन्यू कहेंगे कि ये जो मैनेजमेंट आप ले रहे हो उसको कंटिन्यू आप ले, ठीक है। तो systemic medication can be tried if topical therapy is effective, ठीक है। अगर टॉपिकल थेरेपी इनइफेक्टिव रहती है तो उसको सिस्टेमिकली मेडिकेशंस आप दे सकते हैं। उसके अलावा एंटी इन्फ्लामेटरी मेडिकेशंस आप दे सकते हैं। उसके अलावा एंटी सेप्टिक मेडिकेशन यानी एंटीबायोटिक मेडिकेशन आप पेशेंट को दे सकते हैं। तो ये जनरल मेडिसिन हो जाती है। उम्मीद है यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। अब आगे कुछ मेडिसिन मैं आपको जनरली बताऊंगा कि अगर जो मेडिसिन आपने दिया है, जो मैनेजमेंट आपने किया है, अगर वो इफेक्टिव नहीं रहता है, अगर वो इफेक्टिव नहीं रहता है, यानी यहाँ पर हम Aphthous ulcer का मैनेजमेंट अगर आपको करना है, Aphthous ulcer का मैनेजमेंट आपको अगर करना है तो Aphthous ulcer के मैनेजमेंट के रिगार्डेड अगर, क्योंकि इसके रिगार्डेड कोज अननोन है और कोज अननोन है तो मैनेजमेंट भी अननोन ही रहेगा, क्योंकि सपोर्टिव मैनेजमेंट आप करेंगे। क्या करेंगे? सपोर्टिव, सपोर्टिव मैनेजमेंट करेंगे। और आप पढ़ रहे हैं Aphthous ulcer, क्या पढ़ रहे हैं? Aphthous ulcer आप पढ़ रहे हैं। और Aphthous ulcer को क्या कहते हैं? कैंकर सोर कहते हैं या mouth ulcer आप कह सकते हैं। इसके रिगार्डेड आप मैनेजमेंट अगर कर रहे हैं तो मैनेजमेंट के रिगार्डेड आपको सबसे पहला काम होगा कि पेशेंट के अंदर पेन हो रहा है, पेशेंट के अंदर पेन हो रहा है तो पेन को रिलीफ करवाएंगे, पेशेंट के अंदर पेन हो रहा है तो पेन रिलीफ करवाएंगे, यानी पेन रिलीफ मेडिसिन देंगे। और पेन रिलीफ मेडिसिन के अंदर क्या, क्या देंगे? पेन रिलीफ मेडिकेशन के अंदर आप क्या देंगे? जो एन एस ए आई डीज होती हैं, एन एस ए आई डीज के अंदर आप क्या दे सकते हैं? डेक्सोना आप दे सकते हैं एनएसएआईडीज के अंदर, यानी कोर्टिकोस्टेरॉइड आप दे सकते हैं। उसके अलावा पीसीएम आप दे सकते हैं, पीसीएम आप दे सकते हैं, आइबुप्रोफेन आप दे सकते हैं, आइबुप्रोफेन दे सकते हैं। इन सब का मेडिसिन्स भी आता है, यानी टेबलेट भी आती हैं, टेबलेट फॉर्म में भी आती हैं और इंजेक्शन भी आता है, सीवियरिटी के अकॉर्डिंग आप पेशेंट को दे सकते हैं। उसके अलावा आप टेबलेट देंगे रेंटेक, टेबलेट देंगे आप रेंटेक, रेनिटिडिन आती हैं, वो रेंटेक टेबलेट आती हैं, वो आप दे देंगे। कितना आता है? 150 mg, इसको आप बीडी देंगे। क्या देंगे? बीडी आप देंगे। उसके अलावा आप टेबलेट देंगे फोमेटिन, रेंटेक के जैसा ही रेंटेक का ही कैटेगरी का है, फोमेटिन आप देंगे। क्या देंगे? फीमेटिन, फोमेटिन आप देंगे, फोमेटिडिन आप देंगे, ठीक है। कितना आता है ये? 40 mg का आता है। और ये कब देंगे आप? एचएस में देंगे, यानी होरा सोमनी, यानी बेड टाइम देंगे। उसके अलावा आप कैप्सूल देंगे, पेशेंट को कैप्सूल देंगे ओमेप्राजोल का कैप्सूल देंगे, ओमेप्राजोल का कैप्सूल देंगे। और ओमेप्राजोल का जो कैप्सूल जनरली आता है वो 20 mg आता है। इसको आप ओडी दे सकते हैं मॉर्निंग के अंदर, ओडी यानी खाने से पहले आप मॉर्निंग के अंदर इसको देंगे, खाने से पहले देंगे ओडी, ठीक है। और बीडी भी आप इसको दे सकते हैं अगर जरूरत पड़ रही तो। उसके अलावा आप कैप्सूल देंगे पेंटाप्राजोल का, किस कौन सा कैप्सूल? पेंटाप्राजोल का, पेंटाप्राजोल का कैप्सूल देंगे जो कि कितना आता है, जो कि कितना आता है? 40 mg आता है, 40 mg या 40 ग्राम आई थिंक ये आता है। उसके अलावा इसको आप ओडी देंगे 40 और ओडी देंगे, ओडी और बीडी भी आप इसको दे सकते हैं, ठीक है। और इसको भी मील से पहले आपको देना है। उसके अलावा आप कैप्सूल देंगे यहाँ पर बिकासुल कैप्सूल, बिकासुल कैप्सूल आप देंगे जो कि मल्टीविटामिन होता है। मल्टीविटामिन में बी कैप्सूल, बी कॉम्प्लेक्स इसके अंदर इन्वॉल्व होता है, तो ये सारे मेडिसिन आप यहाँ पर देंगे। उसके अलावा आप एंटीबायोटिक भी दे सकते हैं। एंटीबायोटिक के अंदर बेसिकली आप एमोक्सिसिलिन देंगे। क्या देंगे? एमोक्सिसिलिन आप देंगे। एमोक्सिसिलिन के साथ आप यहाँ पर एमोक्सिसिलिन तो दे ही देंगे, उसके अलावा और क्या देंगे? एक कॉम्बिनेशन थेरेपी के रूप में दे सकते हैं। कॉम्बिनेशन थेरेपी के रूप में जैसे कि ओमेप्राजोल, ओमेप्राजोल के साथ एमोक्सी और उसके साथ टीनिडाजोल, टीनिडाजोल ये देंगे तो ये काफ़ी इफेक्टिव होती हैं इसके रिगार्डेड Aphthous ulcer के अंदर या ड्यूडेनल अल्सर के अंदर ये काफ़ी इफेक्टिव होती है, तो ये आप मेडिसिन उसको दे देंगे। तो उम्मीद है फ्रेंड्स जो मेडिसिन हमने बताई है, बेसिकली जो मेडिसिन है सपोर्टिव मैनेजमेंट आपको करना है, यानी अगर पेशेंट को वोमिटिंग हो रही है, पेशेंट को वोमिटिंग से रिगार्डेड प्रॉब्लम है तो एंटीमेटिक्स पेशेंट को आप दे देंगे। पेशेंटिंग, पेशेंट को एंटीओमेटिक्स आप दे देंगे। पेशेंट को पेन है तो पेशेंट को पेन किलर दे देंगे। अगर ज़्यादा पेन है तो डाइक्लोफिनेक सोडियम आप इंजेक्शन दे सकते हैं। उसके अलावा आइबुप्रोफेन दे सकते हैं, डेक्सामेथासोन दे सकते हैं। उसके अलावा एंटीमेटिक्स में एंटीमेटिक्स में इमेसेट यानी कि ऑन्डेनसेट्रोन आप दे सकते हैं। उसके अलावा एमसीपी मेटक्लोप्रामाइड आप दे सकते हैं। तो बेसिकली जो मेडिसिन होती हैं वो आप पेशेंट को दे सकते हैं। फाइनली आपको समझ में आ गया होगा, उम्मीद है। उसके अलावा आप नेक्स्ट अपन बढ़ते हैं, नेक्स्ट अपन बढ़ते हैं और इसके अंदर अपन डिस्कस करेंगे हेल्थ एजुकेशन और प्रिवेंशन। Aphthous ulcer के रिगार्डेड पेशेंट को Aphthous ulcer है तो पेशेंट को क्या देंगे, हेल्थ एजुकेशन प्रोवाइड करेंगे, जरूरी है हेल्थ एजुकेशन देना। और प्रिवेंशन बताएंगे पेशेंट को कि ये ये आप करोगे तो आपको Aphthous ulcer नहीं होगा। चलिए बढ़ते हैं, क्या क्या बताएंगे पेशेंट को। सबसे पहला पॉइंट आप मेंशन करेंगे, अवॉइड सॉल्टी और acidic food, spicy food then can irritate your mouth. Patient से कहेंगे कि आपको सॉल्टी एसिड फूड या फिर ऐसा फूड नहीं लेना है जिससे आपकी माउथ की जो म्यूकस मेम्ब्रेन है वो इरिटेट हो जाए, क्योंकि अगर वो इरिटेट होगी तो आपकी बॉडी के अंदर, आपके माउथ के अंदर अल्सर होने के चांसेस रहते हैं। उसके अलावा पेशेंट से कहेंगे आपको प्लेंटी ऑफ फ्लूइड लेना है, यानी फ्रूट जूस लेना है आपको, वेजिटेबल्स लेनी है, ग्रेन्स लेने हैं और न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट्स आपको अच्छे से लेना है। न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट के अंदर जैसे कि आयरन है, फोलिक एसिड है, प्रोटीन है, जिंक है और विटामिन बी कैप्सूल है, विटामिन सी है। ये क्या करना है, ये क्या करना है आपको अच्छे अमाउंट में लेना है, सही तरीके से लेना है। उसके अलावा follow good oral hygiene, patient से कहेंगे कि आपको ओरल हाइजीनिंग हैबिट अपनानी है। ओरल हाइजीनिंग हैबिट, ओरल जो हाइजीन हैबिट होती है वो आपको लेना है, यानी डेली अप टू डेट आपको क्या करना है, ओरल हाइजीन करनी है, यानी ब्रश करना है, माउथ वॉश करना है, ठीक है। उसके अलावा, उसके अलावा जो टूथपेस्ट है, ऐसी टूथपेस्ट नहीं लेनी है जिसके अंदर से, जिसका जो टूथपेस्ट आपकी म्यूकस मेम्ब्रेन को इरिटेट करता हो। लाइक ऐसी टूथपेस्ट आपको नहीं लेनी है या ऐसा माउथ वॉश आपको नहीं लेना है जिसके अंदर सोडियम लॉरिल सल्फेट हो, जिसके अंदर सोडियम लॉरिल सल्फेट हो, वो माउथ वॉश या टूथपेस्ट आपको काम में नहीं लेना है। उसके अलावा क्या हेल्थ एजुकेशन देंगे, क्या प्रिवेंशन बताएंगे। इफ यू वियर ब्रश या फिर डेंटल अप्लायंस, अगर आप कोई डेंटल अप्लायंस वियर करते हैं, पहनते हैं, यानी डेंचर वगैरह, अगर आपके कोई दांत हैं जो कि आर्टिफिशियली लगाया हुआ है तो उसको जब भी आप लगाए या उसके कारण से कोई इरिटेशन हो रहा है तो आप कहेंगे पेशेंट से कि आप ऑर्थो या डेंटिस्ट के पास आप जाएंगे और उनको बताएंगे कि ये प्रॉब्लम है, ठीक है। तो अगर आप डेंचर्स यूज करते हैं तो उसका सही से यूज करेंगे। अगर आपको उससे रिगार्डेड कोई प्रॉब्लम आती है तो आप डेंटिस्ट के पास जाएंगे और उस डेंटिस्ट को बताएंगे कि ये ये प्रॉब्लम है और इससे ये हो सकता है, ठीक है। उसके अलावा Work on learning stress reduction techniques. Patient से कहेंगे जो भी आपको स्ट्रेस वगैरह आप लेते हैं, टेंशन लेते हैं, वो आपको नहीं करनी होगी। यानी work on learning stress reduction techniques, यानी लर्निंग किसके रिगार्डिंग लर्निंग स्ट्रेस रिडक्शन, यानी कोशिश करना है कि आपके अंदर स्ट्रेस कम से कम हो, टेंशन आप कम से कम ले। क्या ले? टेंशन आप कम से कम ले, क्योंकि वो आपको, आपको क्या कर सकती हैं, इल कर सकती हैं, आपकी बॉडी के अंदर, आपके माउथ के अंदर अल्सर करवा सकती हैं। क्योंकि इम्यूनो, इम्यूनोसप्रेसेंट जितने भी हैं, अगर इम्यूनिटी कम हो रही है, इम्यूनिटी पावर कम हो रही है, इम्यून सिस्टम अफेक्ट हो रहा है, तो आपकी बॉडी के अंदर, आपके माउथ के अंदर अल्सर हो, हो सकते हैं। उसके अलावा क्वाइट स्मोकिंग, आपको स्मोकिंग नहीं लेना है, जितने भी निकोटिनिक सब्सटेंस आते हैं उनसे आपको दूर रहना है, वो आपको नहीं लेना है। उसके अलावा सिगरेट वगैरह स्मोक आपको नहीं करनी है, अल्कोहल आपको नहीं लेना है। ये सारे क्या है, रिस्क फैक्टर हैं Aphthous ulcer के रिगार्डेड। और उम्मीद है यहाँ तक आपको सबको क्लियरली अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। चलिए, उम्मीद है यहाँ तक सब समझ में आ गया होगा। और आज के सेशन को अपन यहीं पर फिनिश करेंगे। और उम्मीद है Aphthous ulcer के रिगार्डेड अगर कोई भी क्वेश्चन आता है, चाहे लॉन्ग क्वेश्चन आए, चाहे शॉर्ट क्वेश्चन आए, चाहे शॉर्ट नोट के अंदर एक क्वेश्चन आए, आप काफ़ी अच्छी तरीके से इसको कर पाएंगे। ऐसी उम्मीद करते हैं, इसी उम्मीद के साथ सेशन को यहीं पर फिनिश करेंगे। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, ताकि सभी तक ये पहुँचे और सभी को इनका बेनिफिट हो सके। और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे प्रेस कीजिएगा, ताकि इसी तरीके से कंटिन्यू सेशन आपको मिले। और साथ ही telegram चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, ताकि वहाँ पर जो भी पीडीएफ्स अवेलेबल करवाई जाए वो आप तक पहुँच सके। तो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट सेशन के अंदर जल्दी।